हेलो डियर फ्रेंड्स, जय जोहार। RUDRA INSTITUTE Durg आपका स्वागत करता है। दोस्तों, हम RUDRA INSTITUTE की तरफ से छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान के लिए जो हम राज्य के जिलेगत 28 जिलों का वीडियो और चार्ट के माध्यम से आपके समक्ष पेश कर रहे हैं, उस श्रृंखला में सरगुजा संभाग के उपरांत आज हम रायपुर संभाग पर प्रवेश कर रहे हैं। दोस्तों, रायपुर संभाग राज्य का महत्वपूर्ण संभाग है। रायपुर संभाग के विषय में मैं आपको ये बताना चाहूंगा। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं, आधुनिक छत्तीसगढ़ का प्रारंभ सत्रह सौ सत्तावन जब बिंबाजी भोसले मराठा शासक के रूप से औपचारिक रूप से छत्तीसगढ़ का शासन अपने हाथ में लेते हैं, किंतु हमारे राज्य की संभागीय व्यवस्था या वर्तमान शासन प्रणाली का प्रारंभ अठारह सौ चौवन से चार्ल्स एलियट से शुरू होती है। दोस्तों, यह भी एक महत्वपूर्ण पक्ष है कि छत्तीसगढ़ पहले सूबा था, किंतु आगे चलकर यह एक डिस्ट्रिक्ट बना और इसके बाद अठारह सौ बासठ से रायपुर संभाग के रूप में जाना गया। रायपुर संभाग राज्य के पहला संभाग माना जाता है। वर्तमान में राज्य पांच संभागों में बटा हुआ है। इनमें से रायपुर संभाग को उपरोक्त मानचित्र से आप देख रहे हैं। दोस्तों, रायपुर संभाग को अगर हम देखें तो सबसे पहले हम उत्तर में आपको समक्ष यह बता रहे हैं कि रायपुर संभाग का उत्तरी जिला जो है वो बलोदा बाजार है। बलोदा बाजार भाटापारा जिला, उसके उपरांत रायपुर जिला है। रायपुर जिले के उपरांत हम अगर देखेंगे तो रायपुर संभाग के दक्षिण पश्चिम में धमतरी जिला, जबकि दक्षिण पूर्व में गरियाबंद जिला स्थित है। वहीं रायपुर संभाग के पूर्वी उत्तर पूर्वी क्षेत्र में महासमुंद जिले का विस्तार है। दोस्तों, रायपुर संभाग के विषय में हम आगे आपको और प्रकाश डाल रहे हैं। चलिए आइए हम रायपुर संभाग का जनसंख्यिकी आंकड़े दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आंकड़े समझ रखते हैं। दोस्तों, इस मानचित्र में आप देख रहे हैं बलोदा बाजार जिला, महासमुंद जिला, रायपुर जिला, धमतरी जिला, गरियाबंद जिला, अर्थात रायपुर संभाग पांच जिलों से बना हुआ है। इस रायपुर संभाग राज्य के कुल क्षेत्रफल का इक्कीस हजार दो सौ सत्तावन वर्ग किलोमीटर में विस्तार है, जबकि राज्य की कुल जनसंख्या दो दशमलव पांच करोड़ में से अंठावन लाख छियानवे हजार चार सौ सात व्यक्ति रायपुर में निवास करते हैं, रायपुर संभाग में निवास करते हैं। रायपुर संभाग का संभागीय लिंगानुपात नौ सौ तिरानवे प्रति एक हजार है, जबकि जनघनत्व दो सौ सतहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। राज्य रायपुर संभाग की कुल जनसंख्या में पुरुष जनसंख्या उनतीस लाख अंठावन हजार पचास है, जबकि कुल जनसंख्या में महिला जनसंख्या उनतीस लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ सत्तावन है। रायपुर संभाग अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या अनुसूचित जाति की जनसंख्या एससी नौ लाख बाईस हजार चार सौ बारह है, जबकि अनुसूचित जनजाति जनसंख्या नौ लाख तिरसठ हजार नौ सौ बहत्तर है। रायपुर संभाग नौ सौ पचहत्तर है।
पचहत्तर
रायपुर संभाग, हाँ दोस्तों, रायपुर संभाग में शेड्यूल ट्राइब्स या अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या नौ लाख तिरसठ हजार नौ सौ पचहत्तर है।
लाइन वापस बोलो।
साक्षरता प्रतिशत में रायपुर संभाग पचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत है, जिसमें पुरुष साक्षरता पचासी प्रतिशत जबकि महिला साक्षरता पैंसठ दशमलव दो प्रतिशत है। जनगणना में शून्य से छह वर्ष की आयु की जनसंख्या रायपुर संभाग में आठ लाख उन्नीस हजार सात सौ उनचालीस है, जबकि शून्य से छह जनगणना में लिंगानुपात रायपुर संभाग का एक हजार में नौ सौ उनहत्तर है। शून्य से छह जनसंख्या प्रतिशत संभाग की कुल जनसंख्या का तेरह दशमलव नौ शून्य प्रतिशत है। जनसंख्या वृद्धि दर दस की जनसंख्या वृद्धि दर अट्ठाईस दशमलव छह तीन प्रतिशत है। ये रायपुर संभाग के संदर्भ में है। छत्तीसगढ़ की कुल आबादी में राज्य के पांच संभागों में से रायपुर संभाग का योगदान तेईस दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है, अर्थात ये दूसरा प्रमुख संभाग है जनगणना के हिसाब से। दोस्तों, हम अब प्रकाश डालते हैं, रायपुर संभाग वस्तुतः राज्य का प्रथम संभाग है। एक फरवरी 1855 को छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश राज्य की औपचारिक स्थापना हुई और मध्य प्रांत के तहत छत्तीसगढ़ को संभाग का दर्जा दिया गया। इसका मुख्यालय रायपुर को बनाया गया। यह संभाग अन्य पांच संभागों में सबसे पुराना है। राज्य के मानचित्र में मध्य पूर्व के पांच जिले मध्य पूर्व के पांच जिले क्रमशः रायपुर, बलौदाबाजार, महासमुंद, धमतरी और गरियाबंद रायपुर संभाग के तहत आते हैं। दोस्तों, इस संभाग में अगर हम देखते हैं तो इस मानचित्र को आप देखिए, इस मानचित्र में रायपुर के संभाग, रायपुर संभाग के मध्य से महानदी प्रवाहित होती है। महानदी जहां धमतरी के सिहावा से निकलकर कांकेर में प्रवेश करने के उपरांत पुनः धमतरी में आती है और यह गरियाबंद रायपुर, महासमुंद रायपुर तथा बलौदा बाजार भाटापारा के मध्य से प्रवाहित होते हुए बलौदा बाजार जहां और जांजगीर चांपा की सीमा बनाती है। अर्थात हम ये कह सकते हैं रायपुर संभाग मुख्यतः महानदी अपवाह तंत्र के तहत आता है। इस मानचित्र में हम ये भी देख रहे हैं कि महानदी की सहायक नदियों में सोंढूर नदी ये जो गरियाबंद और धमतरी की सीमा बनाती है। उसी प्रकार हम ये देख रहे हैं कि गरियाबंद जिले में भातरगढ़ की पहाड़ी से पैरी नदी निकलती है और यह राजिम के निकट महानदी में मिल जाती है। यह भी उल्लेखनीय है कि रायपुर संभाग की दुर्ग संभाग के साथ सीमा बनाने का कार्य बहुत कुछ खारून नदी दुर्ग रायपुर जिले के मध्य बनाती है। वहीं पर बलौदा बाजार और बेमेतरा के मध्य में शिवनाथ नदी का प्रवाह है। शिवनाथ नदी बिलासपुर के साथ भी, बिलासपुर संभाग के साथ भी रायपुर की कुछ सीमा निर्मित करती है।
दोस्तों, एक महत्वपूर्ण चीज यह भी है कि जोंक नदी जो मूलतः महासमुंद से होते हुए बलौदा बाजार में प्रवेश करती है और शिवरीनारायण वह प्रसिद्ध स्थल है जहां पर जोंक और शिवनाथ महानदी में आके मिल जाती हैं। दोस्तों, रायपुर संभाग सिंचाई की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। इसी संभाग में ही राज्य का रविशंकर जलाशय धमतरी में स्थित है महानदी पे, जिसे छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा बांध कहा जा सकता है। इसके अलावा अन्य परियोजनाओं में से हम अगर देखें तो जोंक परियोजना, कोडार परियोजना, बलार परियोजना आदि इसी रायपुर संभाग में स्थित है। रायपुर संभाग पुरातात्विक संदर्भ में काफी महत्वपूर्ण है। इस संभाग में हमारी संस्कृति से संबंधित कई तथ्य हैं। दोस्तों, हम रायपुर संभाग के उत्तरी भाग में बलौदा बाजार जिले में एक प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल पर आपको प्रकाश डाल रहे हैं। यह डमरू है। डमरू शिवनाथ नदी के किनारे स्थित यह नवीनतम उत्खनन में प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल है। यहाँ पर हमें लौह अवशेष के साथ ही साथ बौद्धकालीन एक पात्र, भिक्षु पात्र भी प्राप्त होता है। इसके अलावा बलौदा बाजार जिले में जोंक नदी के किनारे छाता पहाड़ स्थित है, जो गिरौदपुरी गुरु घासीदास के जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है। दोस्तों, रायपुर बलौदा बाजार जिले में ही सोमनाथ नामक प्रसिद्ध स्थल स्थित है। सोमनाथ में ही खारू नदी आके शिवनाथ नदी में मिलती है। बलौदा बाजार के सीमांत क्षेत्र में दामाखेड़ा स्थित है। दामाखेड़ा राज्य में कबीर पंथ के अनुयायियों का सबसे बड़ा पीठ है। यहाँ कबीर पंथ के आचार्य निवास करते हैं। दोस्तों, इसके अलावा हम अगर प्रवेश करते हैं तो रायपुर जिले में देखें तो रायपुर जिले में कई स्थल हैं, जिनमें हम देखते हैं खरोरा। इसके अलावा हम देखेंगे रायपुर नगर। दोस्तों, राज्य की सबसे बड़ा और प्राचीन नगर रायपुर है। रायपुर नगर खारून नदी के किनारे स्थित है और इसे कलचुरी काल में ही हम ये देखते हैं कि रायपुर नगर की स्थापना रामचंद्र देव राय ने अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के सम्मान में तेरह सौ सत्तासी ईस्वी में किया था। वहीं एक नवंबर 2000 को हमारे नए राज्य छत्तीसगढ़ का निर्माण हुआ। इस निर्माण के उपरांत राज्य की नई राजधानी के रूप में नया रायपुर का विकास किया गया। नया रायपुर भारत का एक प्रमुख नियोजित शहर है जो रायपुर से लगभग 17-18 किलोमीटर दूर स्थित है। यहाँ पर खासतौर पे कई बड़ी इमारतें हैं, जिनमें से कैपिटल कॉम्प्लेक्स, जिसे हम कैपिटल कॉम्प्लेक्स या राजधानी क्षेत्र स्थित है। यहीं पर नया रायपुर से लगा हुआ पुरखौती मुक्तांगन ऊपरवारा ग्राम में स्थित है। यहाँ पर हमारी प्राचीन लोक कलाओं और संस्कृति का संरक्षण किया गया है।
रायपुर जिले में आरंग नामक प्रसिद्ध स्थल है। आरंग को छत्तीसगढ़ में मंदिरों के नगर के नाम से जाना जाता है। आरंग में अनेक जैन मंदिर भी प्राप्त हुए हैं। इन मंदिरों में से भाड़ देवल का जैन मंदिर बहुत विख्यात है। रायपुर जिले में महानदी के किनारे चंपारण नामक सुप्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। चंपारण चंपारण को हम अगर कह सकें तो चंपारण पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक शुद्धाद्वैतवाद के जनक वल्लभाचार्य जी का जन्मस्थली है। यही राज्य का सबसे बड़ा हवाई अड्डा स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा रायपुर के माना में स्थित है, जहां पर नियमित उड़ानों की सुविधा उपलब्ध है। दोस्तों, अगर हम इसके बाद अब बढ़ते हैं तो रायपुर संभाग का सबसे प्रमुख धार्मिक स्थल राजिम है। राजिम को प्राचीन काल में पद्मावतीपुरा के नाम से जाना जाता रहा। छत्तीसगढ़ के प्रयाग के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ पर पुन्नी का मेला बहुत प्रसिद्ध है। इसी के अलावा गरियाबंद जिले में पांडुका स्थित है और पांडुका अगर कहा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर योग गुरु महर्षि महर्षि के नाम से फेमस है। इसके अलावा अगर कहा जाए तो गरियाबंद जिले में ही धमतरी गरियाबंद उच्च पर्वतीय क्षेत्र है, जहां प्राकृतिक स्थलों की काफी विशेषता है, जिनमें जैतमई घटारानी का क्षेत्र भी विख्यात है। जैतमई घटारानी यहाँ के जलप्रपात और मंदिर देखने लायक है। दोस्तों, रायपुर संभाग का सुदूर दक्षिण पूर्वी भाग देवभोग स्थित है। यह तेल नदी घाटी क्षेत्र के तहत आता है। राज्य में, राज्य क्या दुनिया में रूस के उपरांत अलेक्जेंड्राइट के विशाल भंडार, सोने के भंडार इसी क्षेत्र में मिले हैं। हीरा, सोना, अलेक्जेंड्राइट देवभोग क्षेत्र में प्राप्त होता है। दोस्तों, अगर हम यहां से बढ़ते हैं तो हमारे सामने राज्य का सबसे बड़ा पुरातात्विक साइट सिरपुर आता है। सिरपुर महासमुंद जिले में महानदी के तट पर स्थित है। उन्नीस सौ तिरपन में तत्कालीन सागर विश्वविद्यालय के पुरातत्वविद एम जी दीक्षित के मार्गदर्शन में सिरपुर का उत्खनन किया गया। उत्खनन में यहां हमें बहुत से पुरातात्विक स्थल और संदर्भ प्राप्त हुए। सिरपुर प्राचीन काल में पांडुवंशी राजाओं की राजधानी के रूप में फेमस था। सिरपुर में भारत के प्रथम तीन गुप्तकालीन मंदिरों में से सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर विख्यात है। यह पकी हुई ईंटों से निर्मित मंदिर महर्षि गुप्त बालार्जुन के समय उनकी माता वासाटा द्वारा अपने दिवंगत पति हर्षगुप्त के सम्मान में बनाया गया है। सिरपुर में अनेक बौद्ध विहार और बौद्ध मूर्तियों की प्राप्ति हुई है, जिनमें स्वास्तिक बौद्ध विहार, आनंद प्रभु कुटीर कुटीर आदि प्रमुख है। दोस्तों, महासमुंद कई अन्य संदर्भों के लिए जाना जाता है। महासमुंद जिले में पिथौरा के निकट सपोर है। सपोर में प्रागैतिहासिक हस्तकुठार के प्रमाण भी प्राप्त हुए हैं। दोस्तों, महासमुंद महासमुंद यति यतनलाल के लिए भी प्रसिद्ध है। सुप्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी गांधीवादी यति यतनलाल ने अपने गुरु के सम्मान में महासमुंद नगर में विवेक वर्धन मठ का निर्माण करवाया था।
साथियों, यही नहीं, रायपुर संभाग की पूर्वी सीमाओं में शिशुपाल की पहाड़ियां स्थित हैं जो सरायपाली क्षेत्र में है। रायपुर संभाग के मध्य से, रायपुर के संभाग के मध्य से पश्चिम से पूर्व की ओर नेशनल हाईवे 53 गुजरता है। यह राष्ट्रीय राजमार्ग के किनारे ही राजनांदगांव, दुर्ग, भिलाई, रायपुर, सरायपाली जैसे नगर स्थित हैं। दोस्तों, रायपुर संभाग के पश्चिम में उत्तर से दक्षिण की ओर नेशनल हाईवे थर्टी तीस गुजरता है, जो राज्य का लंबाई की दृष्टि से सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, जो चिल्फी घाटी से लेकर कोंटा तक जाता है। दोस्तों, हमें खुशी है कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। आपके सुझाव, आपके संदर्भ, नई जानकारियां हम आपसे सादर आमंत्रित करते हैं। इस कड़ी में हम अगले वीडियो के माध्यम से आपको रायपुर संभाग के भिन्न जिलों पर प्रकाश डालेंगे और अगला वीडियो होगा हमारा रायपुर संभाग के तहत बलौदा बाजार भाटापारा जिला। Thanks for watching this video. हमें पूरा विश्वास है कि हमारे इस प्रयास में आपको कुछ ना कुछ फायदा जरूर हुआ होगा और आपके इस फायदे के विषय में हम आपकी जानकारियों के इच्छुक हैं। दोस्तों, if you like this video and think it's helpful for you, please like, share and subscribe and don't forget to press bell icon. Thanks.